हाई फ्रेंड्स प्यूटी गैड में आपका स्वागत है और काले घहने लंबे बाल यह देख लेए आप मेरे यह मैंने ऑईल लगा लगा कि इतने लंबे किया हैं तो आपको पता है कि सही तरीके से बालों में तेल कैसे लगाया जाता है और सिंपल अगर आपके बालों में होसकते हैं लेकिन तरीका सही होना जाए है तो जिसी यह मेरे जो असली बाल है एसा है आप समझे क का रहे नटली लगाए होए हैं तो यह मैंने तो मैं क्या करती हूं कि मेरे इतने लंबे बाल में लेती हूं तो तीन चमच लेकर लेकर कोटन के साथ मैं ऐसे डिप करकरे ऐसे बालो में लगाती हूं और इससे क्या होता है जब आपके रूट्स वीक होते हैं तो धीरे धीरे इस्ट्रॉंग होना चाले हो जाता है मैं लगाती हूँ वीक में दो बार संडे को तो मोसली लगाती हूँ लेकिन बीच में जब भी में रपास टाइम मिलता है तो मैं उसमें लगा लेती हूँ लगाने के बाद एसे पूरे बालों में से पांटिंग करें और एंड़ नेचे तर्ख किंकि यहां से यहां तक जो बाल होते हैं इसलेकिन视ल लिचन लेकिन बहुत लों कि बहुत हें लेकिन फिर्पलय नीज नगों कर दो इंड़ा होती है और प clicked on कि वो में वह इतना हैं आव तो जब आप तेल लगाते हों तो कोशिस यह किया किजिए कि नीचे भी अच्छे से पाले पूरे अपने बालों को नीचे से खुब लगा के ऐसे ऐसे लगाएंगे और इसको इसे रफ करके ऐसे थोड़ी दे अपने हाथों के हीट और बालों का जो हीट है इसके जो छोटी- जोटी-टिकलों होते हैं वह उपन हो जाते हैं और वह और अंदर तरह जाता है तो जो जब आप तेल लगाते हैं और यह जो बाल के भी इससी बीश में ही टूट जाते हैं यह टूटने आपके बंद हो जाएंगे लेकिन अगर आपके बालों में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है और आप सिर्फ ऑईल लगा रहे हैं और यह जो मैंने ऑईल आप बनाया है यह घर का बना हुआ है मैंने एक वीडियो में लास्ट वीडियो में मैंने कोकोनेट ऑईल धर्बे बना के वोली ऑईल मैंने लगाया था अगर आप नहीं बना सकते हैं तो आप कोई भी मार्केट से ऑईल लीजिए जो अच्छा है जो आपके बालों को छूट हो और लगा के बीत में दो बार और जब तेल लगाने के बाद कम से कम 10-15 मिन ऐसे क्लॉकवाइज धीरी धीरे अपने बालों में ऐसे मसाज करना है जब आप मसाज करेंगे तो यह और जादा जाता है और आपके बालों को बहुत अच्छे से नरिश्मेंट मिलता है मैं अपने बालों में कंडिशनल तो आप करके देखिए और आपको आपके बाद काले गहने लम्ले बाल होते हैं तो मुझे तो बहुत खुशी होगी तक कमेंस में जुरूर आप कीजेगा थैंक यूँ